हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम जानेंगे Python programming के बारे में। Python एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को डेवलप किया है ग्यूडो वैन रोसम ने। ग्यूडो वैन रोसम एक मैथमेटिशियन और कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं और इन्होंने इस लैंग्वेज को डेवलप किया 1989 में। और Python का नाम Python कैसे पड़ा, इसके पीछे भी एक छोटी सी इंटरेस्टिंग कहानी है। ग्यूडो वैन रोसम एक कॉमेडी शो देखा करते थे, उस कॉमेडी शो का नाम था मोंटी Python फ्लाइंग सर्कस और उसका एक बड़ा ही फेमस कैरेक्टर था मोंटी Python, और उस कैरेक्टर से इंस्पायर्ड होके ग्यूडो वैन रोसम ने इस लैंग्वेज का नाम Python रखा। तो इस तरीके से इस लैंग्वेज को नाम मिला Python. और Python लैंग्वेज बहुत सारी लैंग्वेज से इंस्पायर्ड है, जैसे कि Python लैंग्वेज में इंटरप्रेटर का कॉन्सेप्ट एबीसी लैंग्वेज से, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स सी लैंग्वेज से, object oriented programming concepts C plus plus language से, और स्क्रिप्टिंग प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट पर्ल लैंग्वेज से, और मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट मॉड्यूलर थ्री लैंग्वेज से लिया गया है। बट इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आपको Python पढ़ने से पहले ये सारी लैंग्वेज आनी चाहिए। The beauty of Python is कि you can pick Python as your first programming language. तो Python की खास बात यही है कि Python को पढ़ने के लिए आपको किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की मैंडेटरी रिक्वायरमेंट नहीं है, और इसीलिए आप Python को अपनी पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की तरह पिक कर सकते हैं।